नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, लगातार cho भर्ती में जो फर्जीवाड़ा हो रहा है, आप देख सकते हो दोस्तों, कोई बन गया राजस्थानी, किसी ने पति को छोड़ा। आप देख सकते हो इसमें दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, बगैर प्रमाण पत्रों के ही आरक्षित श्रेणियों में कर दिया आवेदन। दोस्तों, ये cho भर्ती के फर्जीवाड़ा का है। इसमें अन्य राज्यों के चौरासी अभ्यर्थी बन गए राजस्थान के। दोस्तों सी एच ओ भर्ती 2020 को लेकर के लगातार अपडेट आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं पूरी जानकारी क्या है। सीकर से सरकारी नौकरी की चाह में प्रदेश के कुछ युवा फर्जीवाड़ा करने से भी नहीं चूक रहे। इस वजह से कई भर्तियां लगातार विवादों के साए में उलझ गई, उलझ रही है। ताज़ा मामला चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से अठहत्तर सौ दस पदों पर होने वाली सी एच ओ भर्ती से जुड़ा है। सी एच ओ भर्ती की भले ही संविदा की हो, लेकिन युवाओं ने नौकरी हासिल करने के लिए कोई कई तरह की श्रेणियों में आवेदन कर दिए। इसके आधार पर स्वास्थ्य विभाग ने ऐसे युवाओं को विभिन्न श्रेणियों का आरक्षण का लाभ देते हुए दुगने अभ्यर्थियों की विचारित सूची जारी कर दी। लेकिन दस्तावेज सत्यापन में ऐसे सैकड़ों अभ्यर्थियों की ओर से पात्रता संबंधित दस्तावेज नहीं दिए गए। इस वजह से अंतिम परीक्षा परिणाम को चिकित्सा विभाग उलझा रहा है। सी एच ओ भर्ती का परीक्षा परिणाम अभी तक जारी नहीं हुआ। इससे पहले ही भर्ती दो बार विवादों में आ चुकी है। अभ्यर्थियों की ओर से परीक्षा के पैटर्न को लेकर भी सवाल उठाए गए। इसके बाद गुपचुप तरीके से परीक्षा एजेंसी भी बदल गई। इसी तरह भर्ती को लेकर खुद चिकित्सा विभाग की वरिष्ठ आरएएस अधिकारी के से तकरार हो गई थी। इस तरह के फर्जीवाड़े दोस्तों आप देख सकते हो, इस तरह के फर्जीवाड़े भी इस भर्ती में चल रहे हैं। अन्य राज्यों के चौरासी अभ्यर्थी बन गए राजस्थानी। विभाग ने नोटिस में बताया कि चौरासी विद्यार्थियों ने खुद को राजस्थान का मूल निवासी बताया, लेकिन सत्यापन के दौरान इन अभ्यर्थियों की ओर से मूल निवासी नहीं होने का प्रमाण पत्र नहीं मिला। इसके अलावा 120 ने बिना ईडब्ल्यूएस के कर दिया आवेदन। भर्ती में 120 ऐसे अभ्यर्थी सामने आए जिन्होंने बिना ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र के आवेदन कर दिया। अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिनके पास प्रमाण पत्र की वैधता समाप्त हो गई। विभाग ने उनको अंतिम नोटिस जारी किया है। बयालीस ने परिपक्वता कोटे से भरा फॉर्म। इस भर्ती में बयालीस महिला अभ्यर्थी ऐसी है जिन्होंने परिपक्वता कोटे से आवेदन किया था, लेकिन वे अब तक इससे संबंधित दस्तावेजों के साक्ष्य पेश नहीं कर सकी। इस तरह भूतपूर्व श्रेणी कोटे के बयालीस अभ्यर्थियों से दस्तावेज मांगे गए। दोस्तों सी एच ओ भर्ती में लगातार फर्जीवाड़ा हो रहा है। ऐसे महारथी इसमें शामिल हो गए हैं जिन्होंने जो राजस्थान के बाहर के हैं मगर राजस्थान का मूल निवासी बताते हैं, और किसी ने ईडब्ल्यूएस का उसका प्रमाण पत्र ही नहीं है, लेकिन उन्होंने इसी कैटेगरी से आवेदन कर दिया और लाभ भी प्राप्त कर रहे हैं। इसी को लेकर के ये सी एच ओ भर्ती का परिणाम रोका जा रहा है। तो दोस्तों सी एच ओ भर्ती से संबंधित जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा तो हम आपके लिए वीडियो लेके आएंगे। दोस्तों आज के लिए इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।